हलो नवस्कार इस्ट्वेट मैं विशेक बारगाव भारगाव भारगाव लासेस के इस यूटूप चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है तो आज का जो मारा वीडियो टॉपिक है वो है रेल्वे के लिए गड़ीत के प्रश्न ठीक है क्योंकि बहुत दिनों स देखेगा और बहुत सारे बच्चों का कहना था कि सर आप जो करते हैं उसका पीडियेफ जरूर दीजेगा तो आज जो है आज समय जो सौल करूंगा उसका पीडियेफ भी आप लोगों को टेलीग्राम गुरूप जो हमारा भारगाव लासेस है उसके अंदर में आप लोग देखे बड़ा aजीशन है कुछ करने की जरूरत यहाई है इसके अंदर में देखेए कि उसको कितने अंक मिले है तो गानों को मिल जाएगा तो देखते हैं हम पासिग लेते हैं तो 43 को हम इसपर जोड Whew'llett तो हमको क्या मिल जाएगा पासिग नंबर मिल जाएगा थी आप अब हमको क्या बोलता है हम पर देखे एछ棒 सेटेन के लिए पचीस पृतिस सunted अंग हासिल करने होते हैं तो प्रचीस प्रतीसत अंग हासिल करने होते हैं तो वह पास हो जाता है मतलब की 90 नंबर 25% बराबर क्या हो जागा यहां पर 25% बराबर क्या हो कर दोगे तापको 946 मतलब 360 अंक जो है उस परिच्छा के अधिक्तम अंक होंगे ठीक है कितने होंगे कर दो मांन लेकिताब 100% में है तो यहां पर भी मान लेता हूं तिक है अब अब एक अदमी किताब को 5% में वैचता है मतलब कितने हो जाएगा 95% नुफफान में भेच नुफफान है यदि वह उसे 80 रुपे में बेचता है तो उसे 5 परसेंट का लाब होता है यदि 80 रुपे में बेचेगा तो हम यहां माल लेते हैं उसको कितना लाब हो जाता है तो 105 परसेंट हो जाएगा अगर वह 80 रुपे में बेचता है तो अब यहां पर आप देख लिए 95 से 105 में कितने परसेंट का जो अंतर है तो यहाँ पर कितने परसेंट का अंतर है 10 परसेंट का तो उसको लाव कितना हो रहा है 5 परसेंट तो 10 परसेंट बराबर कितना हो गया 80 10 परसेंट बराबर कितना हो जाएगा 80 तो आप इसको आप calculate कर लीजे तो यह आपका आंसर हो जाएगा ठीक है देखें कुछ नहीं किया है क्या कि आप 100% मानते हम ठीक है अब उसने 5% उपसाल में बिचात कितना होगे 95% और यदि वो 5% लाप कमाने चाएगा तो उसको 105% करेगा दोनों के बीच का डिफरेंस देख लिए जब 10% और 10% बराबर क्या है 80 रुपए तो आप उसका जो है क्रेम उले जो है कि आपका निकाल सकते है ठीक है तीसरा प्रशन की तरफ चलते हैं तीसरा प्रशन बोल रहा है कि एक निश्चित कीमत एक निश्चित कीमत के लिए एक वस्तू यह वस्तु नहीं है वस्तु है वस्तु बेच कर एक आदमी को 20% लाब मिलता है यदि वह उसे दोगनी कीमत पर बेचता है तो लाब का प्रतीसत क्या होगा अब देखें इसको बड़े धिहान से देखेंगा यदि हम माल लेते हैं कॉस्ट प्राइज पर कितना है 100 रुपए है अब बोलता है कि वस्तु आदमी जो है सेल करता है तो बीस परसेंट के लाब मिलता है मतलब सेलींग प्राइस कितना होगी आप उसका 120 आप बोलता है यदि वा उसे दोगनी कीमत पर बेचता हो मतलब कि अभी selling price का 120 है यदि वा इसी का दोगनी कीमत पर बेचेगा तो कितना हो जाएगा selling price selling price 2 जो हो जाएगा उसका वो हो जाएगा इसको दोगना कर रहेंगे तो 240 रुपे ठीक है अब बताना है कि दोगनी कीमत पर बेचता है तो लाब का प्रिशत क्या होता है तो आप post price और ये वाले selling price में difference देखना है ठीक है तो कितने का अंतर है 140 का ठीक अब आप percentage कैसे निकालते है इससे फरक पड़ता है तो ये वाले से तो क्या हो जाएगा 140 पड़ती अपकॉन में क्या हो जाएगा 100 इंटू 100 ठीक है तो अब जाब इसका percentage निकालो कि कितना हो जागा ये 140 परसेंट ये इसका सही answer होगा ठीक है तो लाब का प्रिशत क्या होगा 140 परसेंट ठीक इसके चौथे परशन की तरफ चलते है चौथा परशन बोल रहा है यदि एक वृत की तरज्जा में 31% की वृत्दी हो जाती है तो उसका छेत्रफल कितने परतीसत से सौरी कितने परतीसत से बढ़ जागा ये बढ़ जाएगा ठीक है सुरहार लिजेगे हां पर से बढ़ जाएगा ठीक तो देगे तरज्जा जो है वो है अभी 100 ठीक है और एरिया एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वेर मतलब आर का जो है स्क्वेर हो जाएगा है तो अभी अगर यहाँ पर एरिया जो है वो 100 है और पाई आर स्क्वेर में इसको 100 का यह कितना हो जाएगा अभी यहां पर हो जाएगा यह ठीक और अगर इसमें इस त्रिज्जा में 31% की व्रिद्दी हो जाए ठीक है तो उसका 6 तरफल कितने पृतिसक बढ़ जागा यहां पर आप देख सकते हैं इन दोनों में आप डिफरेंस नकालने को तो कितना निकलेगा norm और आप को कही निकालना है कितने पृतिसक बढ़ जाएगा, तो 7171 जाती है तो उसका च्रस रफल में कितने प्रतिसत बढ़ जागो इसको एक फॉर्मला आता है आपको मालू माँदा, combination वाला, a plus b plus a into b upon 100, इससे भी आप इसको solve कर सकते हो, कैसे करोगे, तो a plus b मतलब 31 plus 31 plus क्या हो जाएगा, 31 into 31, और upon में क्या हो जाएगा, 100, आप इससे भी इसको solve कर सकते हो, देखें, यहाँ पर क्या हो जाएगा, 62, फिर plus में क्या हो जाएगा, यहाँ 961 upon 100, ठीक, यहाँ क्या हो जाएगा, 62 plus क्या हो जाएगा, 9.61, जब आप इसको जोड़े हो जाएगा, 71.61, ठीक है, यह इसका answer इस type से भी आप निकाल सकते हो, ठीक, नेक्स्ट प्रस्न है पाचवा, किसी संख्या का 30%, उसी संख्या के 25% से 27 अधीक है, संख्या का मान क्या होगा, देखें, बहुत simple question है, 30% minus 25% equal to 27, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आगिया, 5% is equal to 27, ठीक है, 5 by 100 is equal to 27, आप इसको इस साइड लिया होगे, तो क्या होगा, 100 upon 5, यह इसको कटा दो, यह दो बार में कड़े जाएगा, आप इसका multiply कर सकते हो, आप multiply कर होगे तो आपका आजाएगा, 540 जो है इसका answer, ठीक next question की तरफ चलते हैं, छटवा question है, यदी परिच्छा में 50% विध्यार्ती इतिहास में उत्तिर्ण हुए, और 55% विध्यार्ती हिंदी में उत्तिर्ण हुए, यदी 5% दोनों विशाय में अनुत्तिर्ण हुए, तो दोनों विशाय में उत्तिर्ण होने आले विध्यार्ती क प्रतिशर क्या है देखे इसको आप एक Ven diagram के method से बना सकते हो Ven diagram को method मतलब simple करने के लिए आप क्या करो एक circle लो इस circle में दूसरे circle को add कर दो ठीक है अब यहां पर जो है 65% जो है वो किसमें इतिहास में ठीक है इस वाले circle में 65% जो है इतिहास में उत्यन हुए इस वाले circle में दे 55% जो है वो किसमें है 55 परसेंट 款 sar na pe तो यह होगा हिणılddy बोलता है दोने जो है पांच परसेंट विशाय में अनुप्न टिर्ण नयुवे अभी यहाँ पर देखते है 65% अगर इत्यास में पास होते हैं तो फेल कितने होते मतलब यहां पर आप 35% फेल में लिख सकते हैं. यहां पर कितना हो जागा यहुआ हिंदी में पास हो जाते हैं, क्योंकि हम दोनों में 5% अनुत्रिडno अनुत्रिडड होना है. लेकिन 5% दोनों मिलाकर है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? यह 5% आप इसमें निकाल लो तो यह हो जाएगा 30% और यह कितना हो जाएगा? 40% ठीक है? क्योंकि हमको फेल वाले निकाल ले हैं अब दोनों विशाय में अनुतिर्ण होने आले विध्यारतियों का पतिसर्थ क्या होगा? तो जब आपको यह मिल जाएगा तो आप आराम से निकाल सकते होते हैं कैसे हो जाएगा? 30% इतिहास में हुए 40% हिंदी में हुए और 5% दोनों में हुए ठीक है? तो दोनों मिलाकर कितना हो गया? 75% याने दोनों मिलाकर कितना हो गया 40, 30, 75 75% जो है हमारा जो आंसर नहीं होगा अब यहाँ पर बोल रहा है कि दोनों विशाय में फेल होने आले विध्यारतियों कि परतीसत क्या होगा तो जब 75% फेल है तो 100 में 75% फेल है तो कितने परसेंट जो है पास है तो यह 25% जो है तो यह आजाएगा आपको 25% दोनों विशाय में फेल होने वाले ठीक है तो यह आपका जो है आंसर निकल कर आजाएगा देगे फिर से बता देते हैं 65% जो है इतिहास में क्या हुए है पास हुए है 55% हिंदी में pass हुए है तो 100 में कितने percent fail हुए है तो 35% fail हुए है यहाँ पर और यहाँ पर 45% fail हुए है लेकिन दोनों मिलाकर 5% यहाँ यहाँ पर fail हुए यह वाला हिस्सें जो है तो इसमें 5% मानस कर दोंक तो यह हो जागा 30% यह हो जागा 30% तो पास का प्रसिज़त कितना होजाएगा यह 25 परसेंट तो यह आपका अंसर निगल कर आ गया है अब आप इसी प्रकार का एक प्रस्फन जो है आपके लिए है यह सात्वा प्रस्फन इसको आपको करकर कमेंट सिक्षन में आउंसर करना है और इसका PDF जो है डाउनलोड कर लिजिएगा PDF जो है डाउनलोड कर लिजिएगा कहां पर मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ आप Telegram जो है ये पुरा सॉल्व मिल जागा आपको Telegram में आप सर्च करिएगा भारगाव क्लास ठीक है तो आपको मिल जागा भारगाव क्लास वहाँ जॉआइन का बटन आता है टेली गिराम में जॉआइन करकर इस PDF को वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं तो आज के वीडियो में इतना ही था जै हिन जै भारत